पर्ल्स मतलब मोती। आपने शायद सुना ही होगा कि जापान के मोती की क्वालिटी काफी अच्छी मानी जाती है। जापान में काफी सालों से मोती का उत्पन्न कर रहे थे। आप सोच रहे होंगे मोती कैसे बनाया जाता है। नए मोती उत्पन्न करने के लिए सेल में एक छोटी सी खोल की जाती है और एक सेल के टुकड़े को सावधानी से अंदर रखा जाता है। समय के साथ सेल में धीरे धीरे एक मोती का निर्माण होता है और करीब एक से डेढ़ साल बाद मोती को सावधानी से देखा जाता है और निकाला जाता है। लेकिन एक आदमी ने मोती की क्वालिटी और मोती की टेक्निक ही बदल दी। उनका नाम है Kokichi Mikimoto. उन्होंने 1893 में मोती बनाने का काम सीखा, लेकिन Mikimoto ने सोचा कि मैं शेल के टुकड़े की जगह में एक रियल मोती के टुकड़े को ही सेल के अंदर रखूं तो वह मोती की क्वालिटी बदल सकती है। उन्होंने वहां एक्सपेरिमेंट किया और वह उसमें कामयाब भी रहे और यहां तकनीक से उन्होंने मोती बनाने में सुधार करते गए और आगे बैठ गए। क्या आपको यह पहले पता था? कमेंट में जरूर बताएं। आप एक और चीज कर सकते हो, हमें सब्सक्राइब।